नमस्ते भारत, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे चिक्स वर्ल्ड। तो आज हम सीखेंगे moolikaparatha बनाना। moolikaparatha आप जब भी बनाते होंगे तो आपका moolikaparatha ज़रूर फट जाता होगा। किस तरीके से आप moolikaparatha बनाएं जिससे आपका moolikaparatha ना फटे, अच्छे से बन करके तैयार हो जाए। इसके लिए वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें। अगर आपको मेरा recipe देखना पसंद है तो चैनल को subscribe कर ले, जिससे हर नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर आता रहे। moolikaparatha बनाने के लिए हमें सबसे पहले यहाँ पे एक मूली ले लेना है। तो यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग मूली ले सकते हैं। मूली को हम सबसे पहले यहाँ पे ग्रेट कर लेंगे। तो ग्रेट करने के लिए यहाँ पे ग्रेटर का इस्तेमाल करके हमने मूली को ग्रेट कर लिया है। मूली के अंदर जितना भी एक्सेस पानी है उसको हमें नहीं निकालना है। इसी मूली का इस्तेमाल करके हम moolikaparatha बनाएंगे। तो एक प्लेट के अंदर हम सबसे पहले मूली निकाल लेंगे जो हमने ग्रेट किया था। उसके साथ साथ हम इसके अंदर प्याज डालेंगे। तो आधा प्याज का मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया और प्याज को बिल्कुल फाइनली चॉप कर लिया है। प्याज के बाद हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा नमक। थोड़ा सा ही नमक डालें, ज़्यादा नमक ना डालें। नमक डालने के बाद आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने से क्या होगा, इसके अंदर जितना भी पानी होगा वो सारा रिलीज हो जाएगा। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लें। उसके बाद मिक्स करने के बाद आप इसको 10 मिनट के लिए सेट होने दें। 10 मिनट जैसे ही आप इसको छोड़ देंगे, मूली और प्याज के अंदर जितना भी पानी होगा वो सारा रिलीज हो जाएगा। और 10 मिनट के बाद आप देखेंगे हमारा मूली और प्याज जो है वो पानी रिलीज कर चुका है। देखिए कितना पानी रिलीज करा है। अब हमें क्या करना है, इसके अंदर आटा डालना है। एक बाउल करीब मैंने यहाँ पे आटा इस्तेमाल किया है। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आटा डाल सकते हैं। आटा डालने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे एक टेबलस्पून बेसन। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं। बेसन डालने के बाद अब हम इसके अंदर डालेंगे हरी मिर्च। तो एक हरी मिर्च को मैंने बिल्कुल फाइनली चॉप करके डाला है। हरी मिर्च के साथ साथ हम इसके अंदर धनिया पत्ता डालेंगे। थोड़ा सा धनिया पत्ता को फाइनली चॉप करके डालें। उसके बाद हम इसके अंदर कुछ मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले हम इसके अंदर हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी पाउडर के साथ साथ हम इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर डालेंगे हाफ टेबल स्पून। उसके बाद हाफ टेबल स्पून से थोड़ा ज़्यादा हम इसके अंदर गरम मसाला पाउडर डालेंगे। उसके बाद हाफ टेबल स्पून हम इसके अंदर जीरा डालेंगे। यहाँ पे आप रोस्टेड जीरा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद हाफ टेबल स्पून हम इसके अंदर अजवाइन डालेंगे। अजवाइन को आप यहाँ पे क्रश करके डालें। और लास्ट में हम इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। हमने प्याज और मूली के अंदर भी नमक डाला था, तो उसी अकॉर्डिंग आप इसके अंदर नमक डालें। उसके बाद आप इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लें। और अभी हम पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, पहले हम मूली और आटे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ही हम पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो अच्छे से मूली और आटे को अच्छे से मिक्स कर लें। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे हमारा मूली और आटा जो है बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुका है। हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोबारा से एक अच्छा सा डो बना करके तैयार कर लेंगे। और एक ही बार में आप पानी का इस्तेमाल ना करें, थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके ही आप डो बना करके तैयार कर लें। अगर आप ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करते हैं तो आपका डो जो है वो टाइट नहीं गुथेगा और बिल्कुल गीला हो जाएगा। तो अच्छे से ही थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके ही एक अच्छा सा डो बना करके तैयार कर ले। और paratha का जो डो होता है वो बिल्कुल टाइट होता है, तो टाइटली गूथे। तो यहाँ पे हमारा डो जो है वो बन करके तैयार हो चुका है। अब हम इस डो को पाँच मिनट के लिए सेट होने देंगे। और डो को पाँच मिनट सेट होने के बाद हमने यहाँ पे डो का पेड़े बना करके तैयार कर लिया है। पेड़े हमें थोड़ा सा थिक ही बनाना है। अब हम यहाँ पे एक पेड़े लेंगे। पेड़े के ऊपर हम थोड़ा सा आटा स्प्रिंकल कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे अच्छे से पेड़े के ऊपर आटा लगा लेंगे और बेलन का इस्तेमाल करके हम इसको अच्छे से रोल कर लेंगे। दोबारा से हम थोड़ा सा आटा स्प्रिंकल करेंगे और अच्छे से हम इसको रोल करते जाएंगे। जैसे आप चपाती बेलते हैं वैसे आप इसको रोल कर लें। आप इस पराठे को कोई सा भी शेप दे सकते हैं। यहाँ पे मैं राउंड शेप दे रही हूँ और पराठे को पतला सा बेलें। तो यहाँ पे हमारा एक paratha बन करके तैयार हो चुका है। इसी तरीके से हम बाकी paratha भी बना करके तैयार कर लेंगे। उसके बाद हमें तवा लेना है। तवे को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसके बाद हम तवे के ऊपर moolikaparatha रखेंगे और गैस का फ्लेम हम लो टू मीडियम रख करके ही पराठे को पकाएंगे। यहाँ पे हमारा paratha जो है वो नीचे के साइड से पक चुका है। अब हम ऊपर के साइड से पराठे को पकाएंगे। उसके बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा घी डालेंगे और पराठे के लिए यहाँ पे मैंने घी का इस्तेमाल किया है। आप कोई सा भी ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आप इस्तेमाल करते हैं। घी से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, तो आप यहाँ पे घी का ही इस्तेमाल करें। और पराठे के ऊपर घी को अच्छे से फैला लें। उसके बाद पराठे को अच्छे से पकने दें। तो नीचे के साइड से भी हमारा paratha जो है वो बहुत ही अच्छे से पक चुका है। हम पराठे को यहाँ पे फ्लिप कर लेंगे और दोबारा से हम ऊपर के साइड से पराठे को पकाएंगे। दोबारा से हम नीचे के साइड वाले पराठे के ऊपर हम थोड़ा सा घी अप्लाई करेंगे और घी लगाने के बाद हम दोबारा से यहाँ पे पराठे को फ्लिप करेंगे और दोबारा से हम नीचे के साइड से पराठे को अच्छे से पका लेंगे। तो दोनों साइड से आप पराठे को अच्छे से पका लें। अगर आपको paratha और क्रिस्पी चाहिए तो आप और पकाएं। इसी तरीके से आप घर पे बना सकते हैं moolikaparatha और आपका paratha नहीं भी फटेगा और बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। इस विंटर आप moolikaparatha घर पे बना करके ट्राई करें। आपको मेरा ये recipe कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तब तक के लिए इस वीडियो को like करें, share करें और चैनल को subscribe नहीं किया है subscribe कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मैं हर दिन नए नए वीडियो लेकर के आती हूँ, तो चैनल पे बने रहें। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।